हेलो फ्रेंड्स, chapter 8 से example 3 करेंगे। An item marked at rupees 840 is sold for rupees 714। कोई आर्टिकल है, कोई सामान है जिसके ऊपर 840 रुपी मार्क है और उसको बेचा गया है 714 रुपीज़ के अंदर। What is the discount and discount percent? आपसे दो चीज़ें पूछी है, एक तो ये कि उस आर्टिकल के ऊपर कितने रुपए का discount मिला है और फिर उस discount का परसेंट में भी बताना है कि कितना परसेंट हो गया है वो। तो पहले ये जो मार्क्ड प्राइस है और ये जो सेलिंग प्राइस है इसको समझ लेते हैं। आप कोई भी सामान खरीदने जाते हो, लेट सपोज ये कोई आर्टिकल है, इसके ऊपर टैग लगा होता है और टैग के ऊपर कुछ प्राइस लिखा होता है, उसी प्राइस को बोलते हैं हम मार्क्ड प्राइस। तो कोई ये आर्टिकल है, इसके ऊपर जो टैग लगा है उसके ऊपर 840 रुपीज़ मार्क्ड प्राइस है और मार्क्ड प्राइस से थोड़े कम पैसे में वो चीज़ हमको मिल जाती है। तो यहाँ पे मार्क्ड प्राइस है 840 रुपीज़ और इसको सेलिंग प्राइस यानी इसको जो बेच दिया गया है वो 714 रुपीज़ के अंदर बेचा गया है। तो कम में बेचा है ना, तो इसके बीच का जो डिफरेंस होता है वही होता है discount. हमें मार्क्ड प्राइस के ऊपर कुछ discount मिल जाता है और फिर सेलिंग प्राइस पता चल जाती है। तो discount मार्क प्राइस का और सेलिंग प्राइस का डिफरेंस होता है। तो पहले तो हम discount ही निकाल लेते हैं। discount हो जाएगा इसमें mark price minus selling price. Mark price यहाँ पे सीधा सीधा पता है रुपीस 840 है और सेलिंग प्राइस जिसमें बेचा गया है ये सेलिंग प्राइस है, ये है 714 रुपीस। इनका डिफरेंस कर लेते हैं यहाँ पे 840 माइनस 714, या 10 में से 4 जाएगा तो 6 आएगा, यहाँ पे 3 बचा, 3 में से 1 गया तो 2 आ गया और 8 में से 7 गया तो 1 आ गया। तो 126 रुपीस का discount मिल गया इस आर्टिकल के ऊपर। अब ये तो हमने प्राइस में बता दिया, हमको इसका परसेंट भी बताना है कि ये कितना परसेंट discount हो गया है। तो अब discount percent निकालना है, तो हम लिखेंगे discount percent. अब क्योंकि discount का परसेंट निकालना है तो हम discount को ऊपर लिखेंगे। मैं पहले फॉर्मूला लिख रहा हूं, discount को ऊपर लिखेंगे और discount जो मिला है वो मिला है मार्क प्राइस के ऊपर, तो नीचे हम मार्क प्राइस लिखेंगे। और परसेंट निकालना है तो इसके लिए हम मल्टीप्लाई 100 कर देंगे। परसेंट का मतलब ही ये होता है कि 100 में से कितना, यानी 100 रुपये पे कितने रुपए का discount मिला है। अब इसे सिंप्लीफाई कर लेते हैं वैल्यूज पुट करके। discount है यहाँ पे 126 रुपीज़ का और मार्क प्राइस है 840 रुपीज़।
और मल्टीप्लाई कर लिया इसको 100 से। अब इसे सिंप्लीफाई करते हैं तो ये ज़ीरो से ज़ीरो कट गया। यहाँ पे 10 और 84 ये मेरे को 2 से डिवाइड होते दिख रहे हैं। मैं इसे 2 से डिवाइड करूँगा तो ये 5 आ गया और इसे 2 से डिवाइड करूँगा तो ये आ गया है 42। 42 और 126 ये डायरेक्ट कट रहे हैं। 42 थ्री ज़ार वन ट्वेंटी सिक्स हो रहा है तो 42 वन ज़ार फोर्टी टू और 42 थ्री ज़ार वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। नीचे तो सब खत्म हो गया, सिर्फ 1 बच गया, ऊपर 3 और 5 बचा है तो 3 इंटू फाइव, थ्री फाइव ज़ार हो गया है 15 और ये आप percentage निकाल रहे हो तो ये 15% इसका आंसर है। तो यहाँ पे दोनों चीज़ निकल गई हैं, discount तो था रुपीज़ वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स का और discount percent वो है 15%, यानी एक सौ रुपये पर पंद्रह रुपये का discount मिला है। क्वेश्चन खत्म।